दोस्तों, man eating leopard of Rudraprayag जो बुक है Jim Corbett की, उसके दो चैप्टर में आपको आपको अभी सुना नहीं पा रहा हूँ। उसका रीजन क्या है कि मिसप्रिंट है बुक में, हर इस तरह से ब्लैंक पेज आ गए हैं इसमें। ये उस वक्त मैंने ध्यान, देखिए ये छपा हुआ पेज है और उसके हर एक स्टेप के बाद में ऐसे ब्लैंक पेज है। तो दो चैप्टर है, एक वो फिशिंग के बारे में है और एक किलिंग वाइल्ड बोर। तो मैं एक नई बुक ऑर्डर करूंगा और फिर ये इनको दोनों को कंटिन्यू करके इस सीरीज़ में लगा दूंगा। मैं इनकी अलग से प्लेलिस्ट भी बनाऊंगा। अभी आज ही किसी सब्सक्राइबर ने लिखा है, वो मैंने पहले सोच रहा था जब सारी ये कंप्लीट हो जाएंगी तो इसकी मैं अलग से एक प्लेलिस्ट बना दूंगा। अभी भी अगर आप वीडियो पूरा देख रहे हैं तो जहां एक वीडियो ख़त्म होता है वहां एंड स्क्रीन पे दूसरे का लिंक आपको मिल जाता है। तो कल जो मैंने बोला था कि साइनाइड के बारे में एक वो था, वो चैप्टर भी ऐसा ही है, दो नहीं तीन चैप्टर हैं जो कि जिसके पेज ख़राब हैं, वो मैं बाद में कवर कर लूँगा। तो आज जो मैं चैप्टर कवर कर रहा हूँ उसका नाम है Vigil On Pine Tree. तो आइबर्टसन पौड़ी चले गए और Jim Corbett मैन ईटर के पगमार्क ढूंढ रहे थे, तो एक जगह उनको मैन ईटर के पगमार्क मिले। पगमार्क गांव की तरफ जा रहे थे और उस गांव की तरफ जा रहे थे जहां पे मैन ईटर ने एक रात पहले एक घर का दरवाजा तोड़ने की कोशिश करी थी। एक बच्चा जहां उसको खांसी आ रही थी, उस घर में leopard ने कोशिश की थी दरवाजा तोड़ने की। अब ये जो उसके पगमार्क फॉलो करते करते एक ऐसी जगह पहुंच गए जहां पे कुछ दिन पहले आइबर्टसन और इन्होंने एक बकरी के एक बकरी थी जिसके की जो कि बहुत बोलती थी, मतलब मिमियाती थी, उसके बेस पे इन्होंने leopard को मारने की कोशिश की थी, लेकिन बकरी छूट गई थी। बाद में leopard ने चैलेंज, ये वो चैप्टर है जो मैं आपको सुना नहीं पाया, आधे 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 अधूरे पेज हैं जो मैंने पढ़े हैं, तो उससे मुझे ही समझ में ठीक से नहीं आ रहा तो मैं आपको क्या समझाऊंगा। लेकिन जो मुझे समझ में आया कि उसमें बकरी इनसे छूट गई थी, बाद में leopard ने उसको मार के सामने छोड़ दिया था। एक तरह से इनको चैलेंज दिया था, तुमको बकरी बड़ी प्यारी थी, लो मैंने तुम्हारे सामने मार के डाल दी। जब ये कॉर्बेट पहुंचे थे तो बकरी से खून निकल रहा था और जब इन्होंने टच करके देखा था तो उसकी मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा था, मतलब रिसेंटली ही मारी थी। और कॉर्बेट बोलते हैं ऐसे चैलेंज दिया था मुझे जैसे कि देखो तुम्हारे सामने मैंने बकरी मार दी, अब देखता हूं तुम में से कितने लोग जिंदा वापस पहुंच पाते हैं। और कॉर्बेट बोलते हैं कि वो जिंदा पहुंच भी नहीं पाते क्योंकि कॉर्बेट स्मोकिंग करते थे, आइबर्टसन उस टाइम तक स्मोकिंग नहीं करते थे। इनके पास माचिस की डिब्बियां थी, लेकिन इनके पास कोई दूसरा जलाने का साधन नहीं था, तो ये एक माचिस की तीली जलाते थे, उससे जो रोशनी होती थी उससे आगे बढ़ते थे। फिर जब वो बुझ जाती थी फिर दूसरी माचिस की तीली जलाते थे, उस रोशनी में आगे बढ़ते थे, आसपास देखते थे कहीं leopard छुपा हुआ तो नहीं है। इस तरह से बचते हुए आए थे। तो उसी घटना का यहाँ पे वो जिक्र कर रहे हैं कि जिस जगह पे ये हुआ था वहां पे ये दोबारा पहुंच गए। कॉर्बेट बोलते हैं कि अभी भी जिस टाइम पे पहुंचे थे काफी मौका था कि ये एक बार एक बार leopard को ढूँढने की कोशिश कर सकते थे। तो वहाँ एक रॉकी एरिया था, उस जगह पे ये पहुँचे। अब ये ऊँची जगह पहुँचे, वहाँ से इन्होंने दूर दूर तक का नज़ारा लिया। उसके पहले ही बारिश हुई थी तो मौसम क्लियर था, तो दूर दूर तक दिख रहा था। जो धुंध धुंध सी छाई होती वो नहीं थी। और दूसरा, बारिश होने के बाद में थोड़ा सा मिट्टी गीली हो जाती है तो पग मार्ग भी अगर उसके बाद कोई जानवर चला होता है तो इजीली पग मार्ग मिल जाते हैं। अभी बोल रहे हैं ये इतना बढ़िया व्यू यहाँ से आ रहा था कि दुनिया के किसी भी कोने में ये देख सकते थे। नीचे शानदार अलकनंदा नदी का नज़ारा नजर आ रहा था और बोल रहे हैं ऐसा लग रहा था कि सिल्वर कलर का रिबन फैला हुआ है। दूर दूर तक गांव नजर आ रहे थे, बहुत छोटे छोटे गांव नजर आ रहे थे। कहीं कहीं पे एक एक मकान बना हुआ था और कहीं कहीं पे चार चार पाँच पाँच छः छः मकान एक साथ बने हुए थे। अब बोल रहे जो घर पास पास बने हुए थे उनका भी एक रीजन था बनाने का, जगह बचानी और खर्चा बचाना, क्योंकि इनकी दीवारें आपस में सटी होती थी तो एक दूसरे से सट के बनाने से खर्चा कम आता था। और दूसरा एक सबसे बड़ा रीजन था खेती के लिए जगह बचानी। हिल के नीचे काफी रफ सी चट्टानें थी और वहां पे सर्दियों में बोले एवलांच आता है। सामने इतना बढ़िया नीला आसमान दिख रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे कार्डबोर्ड से कट करके बनाया गया है। बोले इतना सुंदर दृश्य था कि आप इमेजिन नहीं कर सकते हो, लगता था कि एक पूरा कैनवास बनाया गया है, और वो भी तब जब सूरज ऊपर आ चुका था और इनके सिर के पीछे था। अभी एक चट्टान पे लेटे हुए थे, आराम कर रहे थे, तभी दो आदमी जो कि बाजार जा रहे थे उनके पास आए। उन आदमियों का घर पहाड़ के ऊपर था, एक ऊपर वाला गांव जहां पे कल ही Jim Corbett ने विजिट किया था। अब इन आदमियों ने बताया कि सूरज उगने के ठीक पहले leopard इसी इलाके से जहां आप बैठे हैं यहीं से बोल रहा था, उन्होंने अपने गांव से सुना था। अब Jim Corbett बोले कि अगर यहाँ बोल रहा था तो leopard को मारने का बहुत अच्छा मौका है, लेकिन उसको बुलाने के लिए बकरी चाहिए और बकरी मेरे पास नहीं है अभी। तो उन आदमियों ने बोला कि वो एक बकरी ला देंगे। तो बोले जिस जगह आप खड़े हो यहीं पे सूरज डूबने के ठीक दो घंटे पहले वो मिलेंगे। ये बोल के वो अपने बाजार जहां जा रहे थे वहां चल दिए। अब जब Jim Corbett ने सोचा कि जब ये लोग बकरी लाएंगे तो मैं बैठूंगा कहाँ पे, तो उन्होंने आसपास निगाह डाली तो एक चीड़ का पेड़, पाइन ट्री, पाइन ट्री आप जानते हो निडल वाला होता है जो सिक्स थाउजेंड फीट के आसपास के एल्टीट्यूड पे पाइन ट्री होता है, सेवन थाउजेंड एंड अबव देवदार का पेड़ होता है, सिदार। तो पाइन ट्री एक पेड़ दिखा, पाइन पाइन का ट्री बड़ा ही लंबा सा होता है, सिंगल पेड़ होता है, उसमें छाल भी ऐसी होती है कि आप पैर रखोगे तो टूट जाएगी, टूट सकती है, और बड़ा कमजोर सा पेड़ होता है। अब ये जो पाइन ट्री है ये उसी तरफ से उग रहा था जहां एक रिज के एंड पे था, जहां से ये दोनों आदमी बाजार जा रहे थे, जहां से आए थे, जहां इनका गांव था, वहां पे ये खड़ा था। और इस पाइन ट्री के बगल से ही एक रास्ता जा रहा था जो कि दूसरी तरफ जा रहा था, और वहीं जा रहा था जहां ये leopard को ढूंढ रहे थे Jim Corbett. पेड़ लंबा ऊंचा था, बहुत बढ़िया व्यू आता, ये तो अंदाजा लग गया था वहां से, लेकिन इस पर चढ़ना बहुत मुश्किल था। और दूसरी बात, पाइन के ट्री में कवर नहीं मिलता, मीन्स अगर कोई ऐसे निगाह उठा के leopard देखे चाहे आदमी, तो पूरा पेड़ दिख जाता है, उसमें कोई पेड़ का ऐसा नहीं कि घने पत्ते होते हैं। लेकिन Jim Corbett ने बोला ये इकलौता पेड़ था तो क्वेश्चन था ही नहीं कि किस पे बैठना है, जब दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है तो यही ऑप्शन है।
अब जब शाम को चार बजे Jim Corbett उस जगह पे जहां इनकी मुलाकात होना तय हुआ था वहां पहुंचे, तो वो दोनों आदमी बकरी के साथ पहले से वहां खड़े हुए थे। अब उन आदमियों ने पूछा कि साहब आप बैठोगे कहाँ पे? इन्होंने इशारे से बताया इस पेड़ पे। जैसे इन्होंने बताया वो हंसने लगे। वो बोले इस पेड़ पे बैठोगे आप? वो आदमी बोले साहब बिना रस्सी वाली जो सीढ़ी होती है उसके बिना तो कोई इस पेड़ पे चढ़ भी नहीं पाएगा। बोले अगर आप चढ़ भी गए तो पूरी रात आप बैठने वाले हो उस पर और मैन ईटर से नहीं बच पाओगे, क्योंकि जिस पेड़ पे चढ़ने में आपको इतना टाइम लगेगा, मैन ईटर को चढ़ने में एक सेकंड नहीं लगेगा। उसने चार पंजे रखने हैं और ऊपर चढ़ जाना है। अब Corbett बोलते हैं कि उस वक्त रुद्रप्रयाग में दो ही अंग्रेज थे, उनमें से एक था आइबर्टसन, मतलब दूसरे Jim Corbett ही थे। बोले ये वो लोग थे जिन्होंने बचपन में पक्षियों के अंडे पेड़ से चुराए थे और किसी भी पेड़ पे चढ़ जाते थे। और बोले मैं उस उन्हीं दो अंग्रेज में से एक था। मतलब यहाँ पे वो अपनी पेड़ पे चढ़ने की कैपेबिलिटीज के बारे में बात कर रहे हैं कि ऐसा कोई पेड़ नहीं जिस पे चढ़ ना पाए। अब इसके बाद एक हिंदुस्तानी कहावत के बारे में जिक्र करते हैं कि इंतजार करिए जब तक कि आप किसी पुल पे ना पहुंच जाएं जिसको आपको क्रॉस करना है। अब जब उस आदमी ने बोला था कि एक तो आप इस पे पेड़ पे चढ़ नहीं पाओगे, पहला पार्ट, दूसरा उसने कहा चढ़ गए तो leopard से आपको कौन बचाएगा। तो पहले पार्ट को इन्होंने इंपॉर्टेंस दी, दूसरे को नहीं दी। दूसरे के लिए उन्होंने अपनी बंदूक की तरफ इशारा किया कि यानी कि leopard से मुझे ये बचाएगी। अब उस पाइन के पेड़ पे चढ़ना इतना आसान नहीं था, बीस फीट तक तो कोई उसमें ब्रांच ही नहीं थी, मतलब सीधे खड़ी चढ़ाई थी। और ऑलमोस्ट आप कंपेयर कर सकते हो, अगर आपको पाइन का ट्री का नहीं याद आ रहा है, खजूर के पेड़ की तरह से उसका नीचे का हिस्सा होता है कुछ कुछ। अब जब ये सबसे नीचे वाली ब्रांच पे पहुंच गए, फिर बोलते हैं आगे चढ़ना उतना मुश्किल नहीं था। अब इन्होंने एक रस्सी के थ्रू अपनी बंदूक ऊपर मंगा ली, रस्सी में नीचे से उन लोगों ने बांध दी, इन्होंने ऊपर खींच ली। बंदूक मिलने के बाद एकदम टॉप पे पहुंच गए पेड़ के, और वहां बोल रहे हैं थोड़ा कवर भी आ रहा था क्योंकि पेड़ के जो पत्ते थे उसमें काफी हद तक इनको कवर मिल गया था। इन आदमियों ने बोला था कि जो बकरी ये लेके आए हैं बहुत अच्छी कॉलर है। एक्चुअली एज ए बेट जो जानवर यूज किया जाता है वो ऐसा होना चाहिए जो बहुत चिल्लाए, जो चुपचाप शांत रहे तो वो अट्रैक्ट ही नहीं करता leopard या टाइगर को। तो ये ऐसी बकरी इन्होंने मंगाई थी जो अच्छी दिन भर चिल्लाती रहे ताकि leopard का ध्यान जाए। तो उन्होंने प्रॉमिस किया कि बहुत अच्छी कॉलर है। फिर ये अपने गांव चले गए। ये तय हुआ कि सुबह जैसे ही सूरज की पहली किरण आएगी ये भी आ जाएंगे। अब बकरी पहले तो देखती रही जब ये आदमी जा रहे थे, और जैसे ही आदमी नजरों से ओझल हो गए उसने घास खाना शुरू कर दिया। अब ये उनको आदमियों को ज्यादा देख के मिमियाई नहीं, तो पहले तो उन्होंने कहा यार ये बोल नहीं रही, फिर इन्होंने कहा अभी नहीं बोल रही है, जब ये शाम को अकेला फील करेगी तो फिर ये बोलना शुरू करेगी। और ये बोले रात को भी बोलेगी तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि जहां मैं बैठा हूं वहां से मुझे दूर दूर का नजारा दिख रहा है। तो leopard बकरी तक आए उसके पहले ही मैं उसको मार दूंगा।
जब ये पेड़ पे चढ़े थे तो जो, क्योंकि चार बजे के आसपास वहां पहुंचे थे, तो जो सामने वाले पहाड़ थे उनकी जो परछाई है अलकनंदा नदी तक आ रही थी। थोड़ी देर में वो परछाई इनके पेड़ को भी क्रॉस कर गई, मतलब ये छा परछाई छांव के दायरे में आ गए। अब धीरे धीरे केवल जो सामने वाला पहाड़ था उसकी जो चोटी थी वो लाल रंग की चमकती हुई सूरज की रोशनी से नजर आ रही थी, बाकी धीरे धीरे चारों तरफ अंधेरा फैल रहा था। अब Jim Corbett बोलता है जितना खूबसूरत ये सनसेट हो रहा था, ये पूरे विश्व के किसी भी हिस्से में इतना सुंदर सनसेट नहीं होता है। इसके बाद नंबर टू पे आता है किलिमंजारो जो पर्वत है, उसको देखते हुए टंगानाइका एरिया एक बता रहे हैं, वहां का नंबर टू पे सनसेट है। नंबर वन पे कंपेयर करेंगे तो यहीं का था जो ये देख रहे थे उस वक्त। वहाँ जो सनसेट होता है वो उसमें जो किलिमंजारो पर्वत पे जो परछाई पड़ती है वो गोल्ड की तरह, सोने की तरह से होती है। बोले हमारे पर्वत में सोने की तरह से लाल और गुलाबी तीन तरह से होती है। और बोले जिस सनसेट को मैं अभी देख रहा हूं वो गुलाबी पिंक है, रोज पिंक, उस कलर का सामने सनसेट होता नजर आ रहा था। लेकिन वो बोले इस सनसेट में उस बकरी को कोई इंटरेस्ट नहीं था, वो सिर्फ घास खा रही थी और घास खा रही थी। वो जो जिस काम के लिए उसको बुलाया गया था कॉलिंग कर ही नहीं रही थी। अब जब खा, घास खा के थक गई तो आराम से पैर पसारे और लेट गई। इन्होंने कहा ये क्या बात हुई भाई, अब अगर ये पूरी रात सोती रहेगी तो मेरा तो कबाड़ा हो जाएगा, मैं पेड़ पे बैठा हूँ कि ये leopard को बुलाएगी और ये तो मजे से सो रही है। अब वो ये बोले कि जब से ये बकरी आई है इसने अपना मुंह नहीं खोला है, अगर मुंह खोला है तो सिर्फ घास खाने के लिए, बोलने के लिए तो उसने मुंह खोला ही नहीं है। अब बोल रहे हैं ये पड़ी पड़ी सोती रहेगी। अब अगर मैं वापस इंस्पेक्शन बंगलो जाने की सोचूं तो ये कल अखबार में खबर आएगी कि Jim Corbett ने सुसाइड कर ली, क्योंकि रास्ते में मैन ईटर है, पक्का वो अपनी घात लगा देगा। अब Jim Corbett ने सोचा कि अगर ये बकरी नहीं कॉल कर रही है तो मैं कॉल करता हूं, क्योंकि बहुत अच्छी आवाज निकालने के माहिर थे। अब कॉर्बेट बोलते हैं कि इंडियन जंगल में जब पूरी जिंदगी में घूमा हूं, मुझे जो सबसे अच्छी बात लगती है वो जंगल की भाषा, और उस भाषा का मैं भी जानकार हूं, ये मेरे लिए प्रिविलेज है। कॉर्बेट बोलते हैं कि जंगल में कोई एक भाषा नहीं होती, हर जानवर हर स्पीशीज की एक अलग भाषा होती है। Leopard की अलग भाषा है, टाइगर की अलग है, बार्किंग डियर की, हर जानवर अपनी भाषा में एक दूसरे से तो कम्युनिकेट कर लेते हैं। मजे की बात यह है कि एक दूसरे की भाषा दूसरा जानवर भी समझता है। जब बार्किंग डियर बोलता है तो उसकी कॉल को लंगूर भी समझ जाता है, और अगर स्पॉटेड डियर वहां है वो भी समझ जाता है कि हाँ भाई ये खतरे की कॉल हो रही है, कार्निवोरस जानवर पास में है, जबकि वो बार्किंग डियर उनकी स्पीशीज का जानवर नहीं है। लेकिन ये सब एक दूसरे की डर को पहचानते हैं, खुशी को पहचानते हैं। अभी बोलते हैं कि कुछ जानवर की थोड़ी लिमिटेड स्पीकिंग कैपेबिलिटी होती है, जैसे कि साही, पॉर्क्यूपाइन और वल्चर्स, गिद्ध। लेकिन बोले जनरली सब जानवरों की भाषा दूसरा जानवर समझ लेता है। और वैसे मैं आपको बता दूं कि टाइगर भी, ये इस स्टोरी में नहीं लिखा, यहाँ मुझे याद आ गया, टाइगर भी तरह तरह की आवाज़ निकालने में माहिर होता है। भालू भी, भालू तो रोती हुई औरत की भी आवाज़ निकाल लेता है। टाइगर डियर की तरह से आवाज़ भी निकाल लेता है। जब वो कंफ्यूज करना चाहता है, कई ऐसी आवाज़ हैं जो टाइगर निकाल लेता है जो उसकी आवाज़ नहीं है। आदमी की जो गला होता है उसमें भगवान ने काफ़ी अच्छी पावर दी है, वो तरह तरह से बहुत अच्छी तरह से आवाज़ निकाल सकता है। ये Jim Corbett ने बोला यहाँ पे। अब ये इस तरह की भाषा का एक किस्सा सुनाते हैं Jim Corbett. एक व्यक्ति थे अंग्रेज, लियोनेल। 1918 में Jim Corbett और लियोनेल हिमालय के टूर पे गए, फिशिंग और फोटोग्राफी टूर पे गए। आके एक फॉरेस्ट बंगलो में रुके, बिल्कुल पहाड़ के तल्ले पे था वो, बॉटम ऑफ द हिल पे वो बंगलो बना हुआ था। उसके दूर, उस बंगलो के दूसरी तरफ एक जो एरिया था उसको ये वेल ऑफ Kashmir बोलते हैं, जो इनको फोटोग्राफी करने के लिए इनका जो इरादा था कि वहां जाके फोटो खींचनी है। अब ये काफ़ी पैदल चल रहे थे और इनके साथ इनके सर्वेंट थे जो इनका सामान लेके चल रहे थे, वो थक चुके थे, उनको आराम की ज़रूरत थी। तो उन्होंने डिसाइड किया कि इस फॉरेस्ट बंगलो में आज रात गुजारते हैं, आदमी भी आराम कर लेंगे, ये लोग भी आराम कर लेंगे। लियोनेल अपने नोट्स बना रहे थे। इन्होंने ट्राई किया कि एक जो स्टैग होता है, हिरण, सींग वाला हिरण, ये Kashmir स्टैग, उसको ट्राई करें। इनको लोगों ने बोला था जब तक आपके पास एक लोकल प्रॉपर शिकारी नहीं होगा आप उसको नहीं मार पाओगे। इनको चौकीदार ने भी यही बात बोली थी कि आप अकेले नहीं मार पाओगे, तो ये नाश्ता करके निकल गए। अब वो जो रेड डियर था जिसको ये स्टैग बोल रहे थे, बोले इनको ये आइडिया नहीं था कितनी ऊंचाई पे वो रहता है। इनको ये भी नहीं पता था कि वो किस तरह के ग्राउंड पे रहता है, किस तरह की सरफेस होती है जहां वो रहता है। अब ये Kashmir में जिस पहाड़ पे थे वो बारह हजार फीट की हाइट पे था। जब ये आठ हजार फीट की हाइट तक चढ़ चुके थे तभी एक तूफान आ गया। जो आकाश का कलर हो गया था, इनको पता था कि हेल स्टॉर्म आने वाला, ओले गिरने वाले हैं। तो उन्होंने एक अच्छा सा पेड़ देख लिया जिसमें इनको शेल्टर मिल जाए, उसके नीचे खड़े हो गए, क्योंकि उन्होंने देखा हुआ था कि ओले गिरने से आदमी भी मर जाते हैं और जानवर भी। अब क्योंकि साथ में बिजली भी चमक रही थी, तो पेड़ में अगर नुकीले और लंबे ऊंचे पेड़ जिसके कि नुकीले किनारे हैं उस पर बिजली गिरने के चांसेस होते हैं। तो उन्होंने एक छोटा पेड़ सेलेक्ट किया और जिसका कि ऊपरी हिस्सा भी गोल था। सूखी लकड़ी पहले से उठा ली और जो पाइन कोन होते हैं, क्योंकि पाइन कोन बहुत अच्छा जलता है। अगर आप पाइन कोन को आग में डालोगे तो ऐसे उसमें से तेल सा निकलना शुरू होता है, लगता है पेट्रोल निकल रहा है, और एकदम देखते हुए नीली फ्लेम आती है और बहुत तेज जल जाता है। जब हम लोग बॉन फायर करते हैं तो पाइन कोन डालते हैं, एकदम से आग तेज हो जाती है, लगता है कि पेट्रोल डाल दिया गया। जब तक ये हेल स्टॉर्म चलता रहा तब तक इन्होंने आग जला के अपने पैरों को गर्माहट देते रहे, वो जो आग जलाई थी उससे। जैसे ही वो हेल स्टॉर्म रुका, इन्होंने आगे निकले, वो बोलते हैं वो फेरी लैंड था जो पूरे परियों की दुनिया थी जिसमें ये थे। तो बोले बाहर के मैं नज़ारे में निकल आया पेड़ के नीचे से। अब बोल रहे जो वो ओले पड़े हुए थे, उनसे जो शानदार मोती बिखरे हुए थे, हीरे मोती बिखरे हुए थे, उससे वहाँ की छटा ही निराली हो गई थी, गजब व्यू आ रहा था। अब करीब 2000 फीट और ऊपर चढ़ने के बाद एक चट्टान के निकले हुए किनारे के पास आ गए। वहाँ पे जो फूल होते हैं, ब्लू माउंटेन पॉपीज, अगर आप वैली ऑफ फ्लावर जाते हैं तो वो वहाँ पे ये ब्लू पॉपीज बहुत ज़्यादा फेमस है। वहाँ का मेन जो फ्लावर्स हैं उसमें एक ब्रह्म कमल, एक ये ब्लू पॉपीज वहाँ पे है जिसको लोग देखने जाते हैं। ओलों से कुछ टूट गए थे तो बिल्कुल बिखरे हुए थे, लेकिन बोल रहे हैं बड़ा खूबसूरत नज़ारा था। और जो चट्टानें थी वो गीली हो गई थी, इतनी स्लिपरी थी कि चढ़ उस पर चढ़ना मतलब स्लिप करना। तो इन्होंने ऊपर चढ़ने का आइडिया ड्रॉप कर दिया और लेफ्ट की तरफ रास्ता ले लिया। आगे चलते चलते घास का मैदान आ गया, मेडो, जो करीब हजारों फीट नीचे जा रहा था। सामने इनको दूर एक जानवर खड़ा नजर आया। अब इन्होंने ध्यान से देखा तो ये वही कश्मीर रेड डियर है जिसको ये ढूंढ रहे थे। अब इन्होंने साइड में देखा तो एक चट्टान थी जो करीब चार फीट ऊंची थी। इस चट्टान से वो करीब चालीस गज की दूरी पे था वो डियर। अब ये चट्टान की तरफ जब बढ़ रहे तभी बढ़ते थे जब वो घास चढ़ता था। जैसे ही वो अपना सिर इधर उधर उठाता था ये रुक जाते थे। अब ये बिल्कुल सरक सरक के उस जो चट्टान थी उसके पीछे पहुंच गए। अब वो बार बार घास चढ़ती थी हिरनी, और उसके बाद फिर राइट हैंड साइड की तरफ देखती थी रास्ते की तरफ, फिर घास चढ़ती थी। अब ये समझ गए जहां ये देखती है वहां इसके कंपेनियंस है, मतलब इसके साथ दूसरे हिरण है जो इसको जो जो कि Corbett को दिख नहीं रहे हैं, और इनको डायरेक्शन भी पता चल गया था उसके देखने के अंदाज से। अब इन्होंने सोचा कि अगर और नज़दीक जाएंगे तो हो सकता है ये हिरनी ना देख पाए, कंपेनियंस देख लेंगे तो वो भी कॉल कर देंगे और सारे भाग जाएंगे। अब ये बोले कि वो सामने जो जंगल है वहां से आगे से जाके कवर लेके आए, तो बोले मुश्किल तो था लेकिन उसमें इतना टाइम लग जाता कि इनका पर्पस सॉल्व नहीं होता। अच्छा, हवा का डायरेक्शन भी उसी साइड से था, अगर ये जंगल के कवर की तरफ जाते तो इनको कई बार अपना रास्ता चेंज करना पड़ता वो हवा को अवॉइड करने के लिए, क्योंकि विंड से डियर को पता चल जाता है कि Jim Corbett आ रहे हैं। अब ये इन्होंने सोचा जहां मैं हूं वहीं ठीक है। ये देखते रहे और देख इनको लगा कि क्या ये उसी तरह से अलर्ट होकर कॉल करेगा या अपने ग्रुप को बताएगा जैसा स्पॉटेड डियर या सांभर करते हैं जब वो leopard या टाइगर को देख लेते हैं। अच्छा, इन्होंने जंगल में leopard के स्क्रैच मार्क जो पेड़ पे बनाता है वो देख लिए थे, तो इनको पता था यहाँ पे leopard है। तो जब वो हिरनी ने दोबारा चरना शुरू किया तो इन्होंने अपने मुंह से leopard की आवाज़ निकाली। जैसे ही पहली आवाज़ निकाली वो एकदम से उछली और ऑलमोस्ट इनकी तरफ ही मुंह कर लिया, जब उसको आइडिया लग गया था आवाज़ कहाँ से आई, और अपने पैर जमीन पे पटकने लगी। डियर पूंछ खड़ी करते हैं और पैर जमीन पे पटक कर पटकते हैं अपने ग्रुप को बताने के लिए कि भाई खतरा है। आवाज़ भी निकालते हैं, वो तो बाद में निकालते हैं। एक जो इनकी साइलेंट एक जो लैंग्वेज होती है वो ये होती है कि पैर अगर एक डियर टैप कर रहा है तो सारे अलर्ट हो जाते हैं और दूसरा पूंछ खड़ी करने से भी समझ जाते हैं। अब Corbett लिखते हैं यहाँ पे कि उसने जो पैर टैप करना शुरू किया था वो अपने दोस्तों को इशारा कर रही थी कि खतरा है, लेकिन वो जो उसके साथी थे वो थोड़ा दूर थे तो उन्होंने पैर को नहीं देख पाए, तो इसने हिरनी ने फिर कॉल किया। अब ये बोल रहे हैं कि इन्होंने ब्राउन फर कोट पहना था तो अपने कंधे का एक थोड़ा सा हिस्सा चट्टान से निकाल के रखा था ताकि अगर वो दिखे तो leopard की तरह से नजर आए। बोले जैसे ही मैंने कंधा बाहर निकाला हिरनी ने कैच कर लिया, फट से उसने अपने ग्रुप को कॉल करके बताना शुरू कर दिया। अब क्योंकि उसने खतरा देख लिया था तो खतरा देखने के बाद जो कॉल करते हैं उसके बाद फिर कोई डियर लापरवाह नहीं रहता। तो ये इंतजार कर रहे थे Jim Corbett कि बाकी डियर भी इसके पास आ जाए खतरे को भांप के। अब जो है एक बच्चा, तीन चार स्टैग और एक हिरनी, चार पांच डियर उस हिरनी के पास आ गए। अब Jim Corbett बोलते हैं कि ये छह डियर अब इनके सामने 35 गज की दूरी पे थे और इनकी निगाह में थे। अब वो हिरनी लगातार कॉल कर रही थी और बाकी अपने कान कभी इधर घुमा रहे थे कभी इधर घुमा रहे थे, हवा का डायरेक्शन और जायजा लेने की कोशिश कर रहे थे कि खतरा किधर है। अब बोले जहां ये बैठे थे वो पूरा, अब क्योंकि जो ओले गिरे थे पिघल रहे थे तो स्लिपरी भी हो गया था और गीला भी था जहां ये बैठे हुए थे। अब ये बोल रहे हैं कि मैंने वो Kashmir डियर जिनके मैं इंतजार में था उनका पूरा ग्रुप देख लिया था, वो मेरे सामने चल रहे थे। अब इन्होंने थोड़ा सा कंधा और निकाला और वो फिर डियर और ज़्यादा कॉल करने शुरू हो गए। अब जो ये परमिट लेके आए थे उसमें इनको एक हिरण मारने की परमिशन थी, स्टैग जो सींग वाला होता है, तो उनमें से जो छह डियर थे उनमें से एक को इन्होंने चूज कर लिया था। इन्होंने सोचा अगर उसको ये मार पाए तो वो रिकॉर्ड बन जाएगा, शायद इतना बड़ा स्टैग किसी ने मारा नहीं होगा। अब सुबह ये कैंप से निकले थे कि ये एक स्टैग मारेंगे और उसका मीट लाएंगे खाने के लिए कैंप में। अब इन्होंने सोचा कि मेरे को ट्रॉफी की उतनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि स्टैग का जो मीट है वहाँ तक कैरी करना बहुत मुश्किल हो जाता है इनके लिए। बोले राइफल से गोली चलाने की जगह मैं खड़ा हो गया और मुझे देख के सारे के सारे डियर अचानक से गायब हो गए और थोड़ी देर बाद नीचे उनके धड़ धड़ करके नीचे जंगल में घुसने की आवाज़ आई। अब ये बोले कि मैं अपने जो कैंप था फॉरेस्ट बंगलो जहां मुझे वापस जाना था वहां मैंने वापस चलना शुरू किया। तो इस बार वो घने जंगल से नहीं, थोड़ा ओपन एरिया से चल के जा रहे थे। जिस तरह की ढाल थी वहां जरूरत थी कि एक एक कदम देख के रखा जाए। अब ये चलते जा रहे थे, करीब ये 600 गज चले होंगे, सामने एक सफ़ेद सी चीज़ नजर आई। जब इन्होंने ध्यान से देखा तो इनको लगा कि वो एक बकरी है जो कि भटक गई है जंगल में। Corbett बोलते हैं पंद्रह दिन से इन्होंने बकरे का मांस नहीं खाया था और जो इनके साथ लियोनेल थे उनसे ये प्रॉमिस करके आए थे कि बंदूक लेके जा रहे हैं, कुछ ना कुछ खाने के लिए लाएंगे। अब इन्होंने सोचा कि मैं बंदूक से मारूं उसकी जगह मैं कोशिश करता हूं इसको हाथ से पकड़ूं। तो थोड़ा आगे गए, फिर एकदम से तेजी से पलटे, लेकिन वो इनको चकमा दे के निकल गया। लेकिन जब इन्होंने पास से देखा तो ये बकरी नहीं थी, ये Musk deer था, कस्तूरी मृग।
और मैंने अपने कई वीडियो में पहले बताया है कि कस्तूरी मृग सबसे छोटा डियर लगता है देखने में, होता नहीं है। सबसे छोटा डियर होता है काकड़, यानी बार्किंग डियर, डियर फैमिली का। कस्तूरी मृग को मृग बोलते हैं, लेकिन कस्तूरी मृग मृग नहीं होता, डियर नहीं होता, वो एक तरह की बकरी होती है। तो वो बार्किंग डियर से भी छोटा होता है, लेकिन वो डियर होता ही नहीं है, वो बकरी होती है। अब कस्तूरी मृग इनके सामने था, पोजीशन लेकर खड़ा था कि यह कस्तूरी मृग की एक और खास बात मैं आपको बता दूं, उसके सिर पे सींग नहीं होते, उसके यहाँ से दांत निकले होते हैं। तो जो जो उसके कैनाइन टीथ होते हैं बड़े हो जाते हैं, तो एक तरह से वो सींग की तरह निकल आते हैं, वही उसका हथियार होते हैं। जब आपस में लड़ते हैं उस सींग का ही वो यूज करते हैं, सींग मतलब दांत। अब डियर देख रहा था और इनको डरा चुका था वो एक बार जब ये पल, पलटे थे, तो वो वहां से चैलेंज की तरह से देख रहा था कि देखो मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूं, तुम मुझसे डरते हो, मैं तुमसे नहीं डरता। तो ये उस वक्त तो मौका हाथ से निकल गया। बाद में जब एक, एक बार गेम वार्डन के जो थे Kashmir के, गेम मतलब जो शिकार करना होता था उसको गेम बोलते थे, तो बोले उनसे जब मैंने बताया कि मेरे सामने कस्तूरी मृग आ गया था, बोले अरे आपने मारा क्यों नहीं, हाथ से पकड़ने की कोशिश क्यों कर रहे थे। फिर उन्होंने पूछा मुझे एग्जैक्ट जगह बताइए कि आपको कहाँ मिला था। तो Corbett ने अंदाजे से बताया कि वो जगह थी, वो जगह थी। ये बोले मैं खुद रिकलेक्ट नहीं कर पाता प्रॉपर लोकेशन। तो बोला जिस तरह से मैंने जगह बताई थी तो मुझे नहीं लगता कि वो कस्तूरी मृग आज किसी म्यूजियम की शोभा बढ़ा रहा होगा। म्यूजियम की शोभा दोस्तों कि जब ये ट्रॉफी हंटिंग होती थी तो लोग मार के उसके अंदर भूसा या मसाला भर के किसी म्यूजियम अपने ड्राइंग रूम में रखते थे। तो वो जो वार्डन थे वो खुद चाह रहे थे कि वो मारे और अपने ड्राइंग रूम में रखें। अब Corbett वापस leopard पे आ गए। ये सारी घटना जो Corbett बता रहे हैं ये पेड़ पे बैठे बैठे याद कर रहे थे जब वो नीचे बकरी सोने चली गई थी। उसके बाद उनको सारी घटना याद आ गई थी Kashmir की। अब ये वापस वहीं पे आ गए। वो बोल रहे हैं कि जो मेल leopard होते हैं बहुत लंबी टेरिटरी बनाते हैं। बोल रहे हैं उनकी टेरिटरी 500 मील, 500 स्क्वायर मील की हो सकती है और उस टेरिटरी को ओवरलैप करते हैं कई दूसरे मेल। मतलब ऐसा नहीं होता कि अगर मेल की टेरिटरी है तो वही चलेगा, दूसरे भी जाते हैं उसमें, ओवरलैप करते रहते हैं। अभी अभी मेटिंग सीजन निकला था तो ये बोले कि अगर मैं कॉल करता हूँ, क्योंकि पेड़ पे ये सारी जो इनकी यादें शुरू हुई थी ये तब हुई थी कि जब बकरी सो गई तो इन्होंने सोचा कि मैं ही कॉल कर दूं ताकि leopard आए। तो बोले अगर मैं अभी कॉल करता हूँ तो मेटिंग सीजन अभी अभी ओवर हुआ है, तो वो leopard समझेगा कि ये फीमेल कॉल कर रही है। बोले इन्होंने कॉल, फीमेल की कॉल निकाली और इनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा जब सिर्फ 400 गज नीचे से ही एक मेल leopard की कॉल आई। अब ये बीच में बता रहे हैं कि बीच में चट्टानें थी और कुछ कांटेदार झाड़ियां थी जहां से वो कॉल आई और जहां इनका पेड़ था। बोले मुझे पता था अब leopard एकदम सीधा सीधा चल के आएगा। ये बोलो चल के आएगा, एक राउंड लेगा जो सामने वाली झाड़ियों वाला एरिया है और इनके पेड़ की तरफ आएगा उसके बाद, क्योंकि आवाज यहाँ से जा रही थी।
सेकंड कॉल इन्होंने की, उसकी भी कॉल आई तो ये समझ गए कि वो पाँच मिनट बाद के अंतर अंतर पे कॉल करके इनकी तरफ ही बढ़ रहा है। फिर 200 गज की दूरी से उसने कॉल की, इन्होंने भी जवाब दिया। फिर जो कॉल आई वो 100 गज की दूरी से आई। अब इनके पास इलेक्ट्रिक टॉर्च थी जो कि इनकी बंदूक के साथ में ही थी, तो और इनकी उंगली ट्रिगर पर थी। अभी बोले कि मैं अगर टॉर्च मारता तो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता चलता कि leopard कहाँ है और टॉर्च दाएं बाएं जाती वो समझ जाता। फिर उन्होंने कहा जब तक वो बकरी के ऊपर ना आ जाए तब तक मैं टॉर्च नहीं मारूंगा। करीब साठ गज की दूरी पर leopard ने फिर कॉल किया, लेकिन उसका जवाब दिया एक दूसरे leopard ने पहाड़ के पीछे से। बोले ये मेरा दुर्भाग्य था क्योंकि जो दूर से कॉल आ गई थी वो भी फीमेल की कॉल थी। अब बोले इतना पास है कि अगर मैं कॉल करूंगा तो वो समझ जाएगा, और जो मैंने कॉल की थी इस जगह पे, अब leopard समझेगा कि जो वो फीमेल उसको बुला रही थी वो पहाड़ के ऊपर चली गई और अब वहां बुला रही है, तो वो अपना डायरेक्शन चेंज कर देगा। लेकिन इन्होंने सोचा क्योंकि जिस पेड़ पे बैठे थे वहां दो रास्ते आते थे, तो इन्होंने सोचा कि मैं वेट करता हूँ, क्या पता वो उस रास्ते पे चलता रहे और उस पॉइंट पे आएगा और उसको बकरी मिल जाएगी सामने। तो बोले कि वो जब भले ही वो फीमेल के पास जा रहा है लेकिन वो बकरी को तो मार ही देगा, भले खाए ना खाए मारेगा तो जरूर, और इतने में ये उसको शूट कर देते। लेकिन ये बोले बकरी का भाग्य काम कर रहा था, मेरा नहीं। तो उस जंक्शन पॉइंट पे आने के पहले ही उसने राइट टर्न ले लिया और जब उसने कॉल किया तो इनसे सौ गज आगे जा चुका था उस फीमेल की तरफ जो कि बुला रही थी। थोड़ी देर तक दोनों कॉल करते रहे, फिर पास में आ गए और फिर ये समझ गए कि दोनों एक दूसरे से मिल गए हैं। फिर आवाज़ आनी बंद हो गई। अब ये बोले कि leopard का लक बहुत काम कर रहा था क्योंकि जब दो मेल फीमेल कोर्टशिप कर रहे होते हैं तो उस वक्त उनको शूट करना बहुत आसान होता है, चाहे वो टाइगर भी हो। लेकिन जो शिकारी पैदल चल के जा रहा है उसको बड़ा अलर्ट रहना होता है क्योंकि इस टाइम पे जानवर बड़े खतरनाक हो जाते हैं, क्योंकि मेल के क्लॉज बड़े नुकीले होते हैं और वो बड़े ही एग्रेसिव होते हैं इस टाइम पे। ये बोले आज चलो leopard नहीं मरेगा तो आज नहीं मरेगा तो कल मरेगा, कल नहीं तो परसों मरेगा। लेकिन बोले उसका समय तो बीतता जा रहा है, उसको मरना तो है ही। तभी ये सब सोच रहे थे, तभी एक जोर की हवा आई और इनकी पोजीशन गड़बड़ा गई पेड़ के ऊपर। लेकिन जब थोड़ी हवा कम हुई तो इन्होंने वापस अपनी पोजीशन बनाई जैसे पहले बैठे हुए। ये बोले इस पेड़ से उतरना ही ठीक है क्योंकि इसने इस पेड़ ने बहुत सारे तूफान झेले हैं, लेकिन वो तब झेले हैं जब वो अकेला पेड़ था। अभी एक आदमी इसके ऊपर बैठा है तो इसका बैलेंस बिगड़ गया है, वजन बढ़ गया है, ये टूट सकता है। राइफल टांग के इन्होंने क्या किया, जो छोटी छोटी डालें थी उन पर चढ़ चढ़ के उसको तोड़ना शुरू कर दिया ताकि उस पेड़ का वजन कम हो जाए। बोले कि वो पेड़ काफ़ी मजबूत था, उसकी जड़ें मजबूत थी, तो उन्होंने वजन हल्का कर दिया था तो इनको लगा अब वो टूटेगा नहीं। बोले ये इस तरह से हिल रहा था जैसे कि घास का पत्ता हो। अब इन्होंने एक सुट्टा मारा और उसके बाद ये सो गए। और बोले सपनों की दुनिया में मैंने उस बकरी से मिला जो कि पहले ही सपनों की दुनिया में थी, आराम से सो रही थी। और ये किसी Corbett की एक खासियत थी, किसी भी पेड़ में बैठे बैठे ये सो जाते थे। अब सुबह हुई और एक कुई की आवाज़, जो इन लोग का कोड होता था, कुई करके आवाज़ लगाते थे, तो बोले सपनों की दुनिया से वापस इस दुनिया में उस कुई की आवाज़ से आया। नीचे देखा तो उनके वो दो साथी जो बकरी लेके आए थे नीचे खड़े हुए थे। जब इन्होंने देखा कि Jim Corbett जगे हुए हैं तो उनसे पूछा कि आपने रात को आवाज़ें सुनी थी, leopard बोल रहे थे। फिर उन्होंने बोला इस पेड़ को क्या हुआ, क्योंकि काफ़ी डाले तोड़ चुके थे। Corbett ने बताया कि ये तो वो जो leopard की आवाज़ें थी उनमें से एक आवाज़ इनकी भी थी। फिर Corbett ने पूछा तुम्हें पता है रात को थोड़ी थोड़ी आंधी आई थी? वो आदमी बोलता थोड़ी थोड़ी आंधी साहब, इतनी बड़ी आंधी तो यहाँ कभी आई नहीं है, और वो आंधी ऐसी थी कि मेरी झोपड़ी उड़ गई। तो उसका साथी बोला साहब ये जो शेर सिंह है ये इस कई दिन से इसका प्लान था कि अपनी झोपड़ी के तोड़ के नई बनाएगा, और हवा ने वो काम कर दिया कि तोड़ने वाला काम बचा दिया, हवा ने ही तोड़ दिया, अब नई इसको बनानी ही पड़ेगी। तो दोस्तों ये चैप्टर एंड हुआ Vigil On Pine Tree. अगला चैप्टर होगा माई नाइट ऑफ टेरर। तो चलिए, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best, Vande Mataram.